हेलो एब्रीवन वेल्कॉम अगेन टू लंग्रे देतिमन आज हम करेंगे क्लास 6 का चेप्टर नमबर 6 तो 5 तक हमने कम्प्लीट कर लिया था आप लोगों ने रिवाइज भी कर लिया होगा तो यहां देखिए कोशन नमबर 1 देखिए सबसे पहले आपको बुक जो है वह इसी लिए पढ़ाई गई थी ताकि कोशन के सही आंसर जो है वह आप सोच सको और यहीं पर आंसर देने की कोशिश भी करो तो इसी तरीके से एक्जाम की तयारी जो है वह करते हैं सभी बच्चे RPSA का कोई भी एक्जाम हो वहाँ पर राजिस्तान जीके के लिए आपको इनी बुक को फॉलो करना होगा कोशन वन है भूस अनरचना के आधार पर राजिस्तान को कितने बहुतिक भागों में विभक्त किया गया है तो आंसर है थार का मरुस्तल पूर्वी मैदान अरावली परवत और दक्षन पूर्वी पठार थार का मरुस्तल राजिस्तान के किस भाग में आता है तो यह आता है पक्षमी भाग में जिस भी कोशन का आंसर आप लोगों को समझ में नहीं आए तो इसका मतलब यह है कि आपने चैप्टर सही से नहीं पड़ा है चैप्टर को सबसे पहले रीडिन करिएगा बहुत अच् राजिस्तान राजे के कितने जिलों में थार का मरुस्तल फैला हुआ है तो यह थार का मरुस्तल बारा जिलों में फैला हुआ है और थार का मरुस्तल कहां है पक्षमी भाग में इस्तित है थार का मरुस्तल कितने प्रतिशत भाग पर फैला हुआ है तो बारा जिलों में इस इस मरुस्थल में लगभग 40% जनसंख्या निवास करती है। बाड मीर, जैसल मीर, बीका नेर में इस्तित रेतीले मरुस्थलिय भाग को हम क्या कहते हैं। तो ये कहा जाता है भारतिय महा मरुस्थल। थार के मरुस्थल को धरातलिय विसेश्थाओं के आधार पर कितने भागों में बाटा जाता है। तो सबसे पहले मैप जो है वो आपको याद रहना चाहिए जो मैंने आपको पहले दिखाया था। राजेस्थान के कितने प्रतिशत भाग पर अरावली परवत माला विस्तृत है। तो यह 9 प्रतिशत भाग पर विस्तृत है। विस्तृत का सबसे प्राचीन परवत कौन सा है। तो विस्तृत का सबसे प्राचीन परवत है अरावली परवत। और यह दक्षिन में गुजरात के खेड भ्रह्म से लेकर और उत्तर में दिल्ली के राय सीना तक फैला हुआ है। यह 692 किलोमीटर तक फैला हुआ है। तो यह दो भागों में बाटती है, पूर्वी और पक्षमी राजिस्थान. राजिस्थान की जीवन रेखा किसे कहा जाता है? अरावली परवत माला को ही कहा जाता है. और इसके पक्षमी भाग जो की सुस्क कहलाता है और वहीं इसका जो पूर्वी भाग है वह मैदानी भाग कहा जाता है इसलिए राजिस्थान की जीवन रेखा कौन सी है अरावली परवत माला राजिस्थान में अरावली बर्वत माला की सबसे उंची बर्वत चोटी कौन सी है तो यहां है गुरु सिखर जो की 722 मीटर है और यह माउंट आबू और शिरोही में इस्तेत है राजिस्थान का पूर्वी मैदानी भाग किन नदियों के द्वारा निर्मेथ है तो यह जो पूर्वी मैदानी भाग है तो यह चंबल, बनास, बान गंगा और उनकी सहयक नदियों द्वारा निर्मेथ है तो इसी वज़े से इसे मैदानी भाग कहा जाता है क्योंकि यहां पर नदियां है राजिस्थान का पूर्वी मैदान कितने प्रतिशत भाग पर फैला हुआ है तो यह पैला हुआ है 23 प्रतिशत भाग पर उत्खात भूमी किसे कहा जाता है उत्खात भूमी किसे कहते हैं तो इसे नाली अपर्दन के कारण जो भूमी अत्य दिक उबर खावड हो जाती है तो उसे कहते हैं उत्खात भूमी पूर्वी मैदान में राजिस्थान की कितनी जनसंख्या जो है वहे निवास करती है तो यहां पर 40 प्रतिशत जनसंख्या जो है वहे निवास करती है नेक्स्ट देखिए राजिस्थान के दक्षनी भाग में 56 गाओं के समू और 56 नालों से निर्मित मैदान को क्या कहा जाता है तो राजिस्थान का जो दक्षनी भाग है यहाँ पर 56 नालों से निर्मित मैदान कहलाता है 56 का मैदान इन question answer से हम लोग पूरा chapter ही cover कर रहे हैं एक भी question जो है वो आप ignore नहीं करेंगे राजिस्थान के कितने भाग में दक्षिन पूर्वी पठार है तो दक्षिन पूर्वी पठार 7 प्रतिशत भाग में है सिरोही में कौन सा पठार इस्तित है सिरोही में उडिया और आपू का पठार इस्तित है नेक्स्ट देखिए उदेपुर एवम राज सम्मत में कौन सा पठार इस्तित है आपको क्या करना है कि हर question का answer देने की कोशिश करनी है यदि आपने chapter पढ़ लिया है तो वीडियो को pause करके देखिए और यदि फिर भी आप answer न दे पाएं तो इस वीडियो को दुबारा से देखिए ठीके और इस तरीके से आप इन चीजों को याद कर लीजिए कि आप लोग जब भी अपने notes बनाएंगे या आप बना चुके हैं या जिन बच्चों ने कोर्स लिया है वहां जो भी notes होंगे तो आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आने वाले हैं तो उदेपूर और रासम्मद में हैं भोराट का पठार जित्तोडगड में कौन सा पठार इस्तित है तो यहां उपर माल का पठार इस्तित है उदेपूर और परताबगड में इस्तित कौन सा पठार है उदेपूर और परताबगड में लसाडिया का पठार इस्तित है तो कलास इतनी छोटी है लेकिन कुश्चन देखिए बहुत ज़्यादा important है और बहुत बड़े-बड़े एक्जामें पूछे भी गए हैं राजिस्थान में कितनी रितुएं पाई जाती हैं राजिस्थान में तीन रित्यों पाई जाती हैं ग्रीश्म वर्शा और सीत ग्रीश्म रितु मार्च से जून तक वर्शा रितु जुलाई से सेतंबर तक सीत रितु अक्टूबर से फरवरी तक राजिस्थान का सबसे ठंडा इस्थान कौन सा है? तो सबसे ठंडा इस्थान जो उंचाई पर होगा तो वह है माउंट आवू राजिस्थान में ग्रीश्म रितू में चलने वाली अत्यांत गर्म धूल भरी हवाओं को क्या कहा जाता है? तो यहां इन हवाओं को कहते हैं लू और यह एक इस्थानिय पवन है राजिस्थान की 90 से 95 प्रतिशत तक वर्षा किस रितू में होती है तो यह वर्षा रितू में ही होती है ठीके तो वर्षा रितू में ही 90 से 95 प्रतिशत तक वर्षा जो है राजिस्थान में हो जाती है और यह सबसे ज़्यादा बंगाल की खाड़ी से होती है राजिस्थान का कौन सा जिला सबसे आद्र जिला माना जाता है जो आद्र जिला जो है जालावाड को माना जाता है यहां 100 cm लगवग वर्षा होती है राजिस्थान का सबसे कम वर्षा किस जिले में होती है तो पक्षमी भागी जो की सुष्क है तो यहां पर जैसल मेर में केवल 10 cm तक वर्षा होती है राजिस्थान का सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला जिला कौन सा है? तो यहां देखिया माउं टाबू जो है सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला जिला है जहां 1.500 cm से लगबग वर्षा हो जाती है भारत में शीत रितू में होने वाली वर्षा को क्या कहा जाता है भारत में शीत रितू में होने वाली वर्षा को मावट कहते हैं या पक्षमी विक्षोप कहते है भारत में शीत रितू में होने वाली वर्षा किस फसल को लाब मिलता है तो यहां पर जो मावट जिसे कहते हैं उसे गीहूं की फसल को ही लाब मिलता है तो इस तरीके से 31 कुशन जो है इस चैप्टर में निकल कर आए हैं हरे कुशन आपके लिए इंपोर्टेंट है जिन बचोंने चैप्टर पढ़ लिया है बहुत अच्छी बात है जिन्होंने नहीं भी पढ़ा है तो यह चैप्टर जो है वह पूरा कवर कर लेता है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीजियो में थेंक यू